बाईयों बेहनों आपसे बात करते हुए मैं एक और बात जरूर करूँगा मुझे फ़र नगर में जो हुआ वो तो कलंग था ही यहां सहारनपुर में जो कुछ हुआ था वो भी खौफनाख था था कि नहीं था याद है कि नहीं है राजनीतिक सवरक्षन में कैसे लोगों को निशाना बनाया जाता है सहारनपुर का दंगा इसका प्रमाण है मेरे भाईयों बेनों प्रमाण ऐसी ही कर्तुतों के कारण दोहजार सत्रा में आप लोगों ने दंगा वादियों को ऐसा सबग सिखाया ऐसा सबग सिखाया और आज उत्तर प्रदेश को दंगा मुक्त करने में योगी जी को सफलता मिली लेकिन मेरे प्यारे भाईयों मैंनों आप ये मत सोचना कि ये दंगा वादी लोग शुधर गए हैं आप मत सोचना ये परिवार वादी शुधर गए हैं वो तो मौके की तलास में है मोका मिल जाए इसके इंतजार में है सहरानपूर के दंगों के बड़े गुनेगार को अब इन माफिया वादियों ने इस चुनाओं में अपना साथी बना लिया है और सिर्फ सहरानपूर की बात नहीं है पूरे पस्चिम यूपी में इन लोगों ने चुन चुन करके अपना अधियों को मैदान में उता रहा है हालत तो ये हैं कि ये लोग अब राष्ट विरोधियों को अपना प्रस्तावक तक बना रहे हैं इसका इरादा आप जुरूर समझिये योगी जी की सरकार ने अपराधियों के खिलाब कारवाई की उन्हें जेल बेजा इसलिए इनका गुशा सात्वे आसमान पर पहुँचा हुआ है ये लोग यूपी के लोगों से बदला लेना चाहते हैं आप से बदला लेना चाहते हैं और मैं ये देखकर हैरान हूँ कि जो लोग उस समय दंगाईयों को कोस रहे थे वो इस चुनाव में दंगाईयों के साथ गले मिल रहे हैं उनके साथ खड़े हो गए हैं